Hello everyone, welcome to tech sharmit. आज के सेशन में हम medical terminology से रिलेटेड कुछ और ऐसे प्रीफिक्सेस देखेंगे जो डिनोट करते हैं किसी बॉडी पार्ट को। ठीक है, इससे पहले वाले सेशंस में भी हमने ऐसे टॉपिक ऑलरेडी कवर किए हुए हैं, तो ये उसी के कंटिन्यूशन में पार्ट 27 है। ठीक है, अब जो लोगों को प्रीफिक्स का नहीं आइडिया है और जो डायरेक्टली इस सेशन को देख रहे हैं तो उनके लिए मैं रिपीट कर देता हूँ कि प्रीफिक्स क्या होता है। एक ऐसा वर्ड होता है जो किसी भी medical terminology के स्टार्टिंग में लगकर उससे कुछ मीनिंग प्रोड्यूस करे, उसका कोई मीनिंग शोकेस करे, तो उसको हम क्या बोलेंगे, प्रीफिक्स बोलेंगे। ठीक है, प्रीफिक्स अलग अलग टाइप के होते हैं, काफ़ी सारी कैटेगरीज होती है। इससे पहले वाले में भी सेशंस में जो अगर आप लोगों ने देखे हो तो वहाँ पे हमने डिफरेंट डिफरेंट प्रीफिक्स देखे थे। कुछ प्रीफिक्स कलर को डिनोट कर रहे थे, कुछ प्रीफिक्स डायरेक्शन को, मूवमेंट को, इन चीज़ों को डिनोट कर रहे थे, राइट। अभी हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो बॉडी पार्ट को डिनोट कर रहे हैं। ठीक है, तो इस सेशन में हम पढ़ेंगे कैसे, मैं आपको कुछ प्रीफिक्स का नेम बताऊंगा, उन प्रीफिक्स का एक्चुअल मीनिंग क्या है वो समझेंगे। जब मीनिंग क्लियर हो जाएगा और हमें क्लियर हो जाएगा कि हाँ ये प्रीफिक्स है, इसका ये पर्पस रहता है, फिर उसके बाद में कुछ उसी से रिलेटेड एग्जांपल्स कवर करेंगे। रीज़न क्या है एग्जांपल्स कवर करने का कि जब भी आप किसी इंटरव्यू में होते हैं या कोई एग्जाम दे रहे होते हैं तो वहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि अगर कोई प्रीफिक्स कहीं यूज़ हो रहा है तो उसका मीनिंग क्या है, किस पर्पस की वजह से वो यूज़ हो रहा है। तो उस चीज़ पे क्लैरिटी लाने के लिए हम एक एक चीज़ को प्रैक्टिकली एग्जाम्पल के साथ देखेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रीफिक्स देखते हैं आज का कौन सा है। पहला हमारा प्रीफिक्स है हेम, हेमा, हेमाट, Hemo और हेमाटो। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे कि इतने सारे प्रीफिक्सेस हमने एक के लिए क्यों यूज किए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं सब रिलेट करते हैं, कहीं ना कहीं ये सब डिनोट करते हैं ब्लड को। ठीक है, आप इनमें से कोई सब एच ई एम देख लो, H E M A, H E M A T, H E M O, H E M A T और ओ, तो ये सब किसको डिनोट कर रहे हैं, ब्लड को। तो जब भी कोई ब्लड से रिलेटेड डिस्कशन होगा तो वहां पे इनमें से कोई भी आपको प्रीफिक्स यूज हुआ हुआ मिल जाएगा। ठीक है, तो आप बोल सकते हो कि ये सब एक ऑल्टरनेटिव नेम है जो ब्लड को रिप्रेजेंट करते हैं, ये वो प्रीफिक्सेस हैं जो ब्लड को डिनोट करते हैं। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये बॉडी पार्ट से रिलेटेड ही हुआ है ना, बॉडी में ही ब्लड है, तो जो प्रीफिक्सेस हम डिस्कस कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं बॉडी से रिलेटेड है, इसलिए इसको मैंने बॉडी पार्ट में कंसिडर किया है, इस कैटेगरी में रखा है। तो पहला एग्जांपल देखते हैं। ठीक है, अब ये प्रीफिक्स तो आप लोग आइडेंटिफाई कर लोगे, जहां भी आपको एच ई एम से रिलेटेड कोई प्रीफिक्स मिलेगा उसका मीनिंग हो गया ब्लड। अब देखते हैं पहला एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल क्या है हमारे पास, हेमाटोक्रिट। हेमाटोक्रिट का मतलब क्या होता है, the percentage of red blood cells in the total blood volume. तो यहाँ देखो ये पूरा डिस्कशन किसके अराउंड हो रहा है, ब्लड के अराउंड। तो जो परसेंटेज होता है किसका, रेड ब्लड सेल का, किसमें, टोटल ब्लड वॉल्यूम में, तो उसको हम किससे डिनोट करते हैं, हेमाटोक्रिट से, हेमाटोक्रिट से। ठीक है, तो जैसा यहाँ पे टर्मिनोलॉजी है वो है हेमाटोक्रिट, और जो प्रीफिक्स हम यूज कर रहे हैं वो है Hemat/o-, हेमाटो। ठीक है, अब नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल हमारे पास है हेमाटोजीनियस। हेमाटोजीनियस का मतलब क्या हुआ? ऑरिजिनेटिंग इन द ब्लड। कोई भी चीज़ है, हो सकता है कोई डिजीज हो या कोई भी, कोई भी चीज़ अगर ओरिजिनेट हो रही है किससे, ब्लड से, कोई कैंसर भी हो सकता है ना, डिजीज हो सकती है, तो उसको हम किससे डिनोट करेंगे, हेमाटोजीनियस से। हेमाटोजीनियस क्या है, एक टर्मिनोलॉजी है कंप्लीट, और हेमाटो क्या है, प्रीफिक्स है, ठीक है। तो इस तरह से हम आइडेंटिफाई करेंगे। तो अगर आपको कहीं भी हेमाटो या हेमेट या हेमेट ये सब कीवर्ड्स मिलेंगे तो उसका मीनिंग है कि कहीं ना कहीं डिस्कशन जो है वो ब्लड के अराउंड हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, हेमेटूरिया। हेमेटूरिया का मतलब क्या होता है, the presence of the blood in the urine. कुछ ऐसे डिजीज होते हैं जहाँ पे यूरिन में ब्लड प्रेजेंस होती है यूरिन के अंदर, तो उसको हम किससे डिनोट करते हैं, हेमेटोयूरिया, हेमेटो हेमेटयूरिया, ठीक है। तो वो डिनोट क्या करेगा, वो उस कंडीशन को डिनोट करेगा जहाँ पे ब्लड प्रेजेंस है, ब्लड की प्रेजेंस है यूरिन में। अब आप लोगों ने ये जो टर्मिनोलॉजी हम नेक्स्ट देख रहे हैं वो बहुत कॉमनली सुना होगा उसको, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन ऐसी कॉमनली यूज टर्म है, जब भी कोई ब्लड टेस्ट वगैरह कराता है तो नॉर्मली उसको ये सुनने को मिलता है हीमोग्लोबिन। ये क्या होता है, the protein in the red blood cells that carries oxygen. तो हमारे बॉडी में जो ब्लड में जो आरबीसी में जो प्रोटीन्स होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, हीमोग्लोबिन। और ये क्या करता है, कैरी करता है ऑक्सीजन को, ठीक है। तो ये सब एग्जांपल्स अगर आप वापस से वॉक थ्रू करोगे तो आपको एक ही चीज इनमें कॉमन मिलेगी, वो है ब्लड। हर जगह हम ब्लड से रिलेटेड ही डिस्कशन कर रहे हैं। कहीं पे हम percentage of red blood cell निकाल रहे हैं टोटल ब्लड वॉल्यूम में से, कहीं पे हम डिस्कस कर रहे हैं उस चीज़ों को, उन चीज़ों को जो ओरिजिनेट हो रहा है ब्लड से, या फिर यूरिन इन ब्लड, या फिर प्रोटीन इन ब्लड। तो ये सब कहाँ पे डिस्कस हो रहा है, ब्लड के अराउंड ही डिस्कस हो रहा है। तो उनके लिए इन सब ऑल्टरनेटिव प्रीफिक्सेस में से किसी भी प्रीफिक्स का यूज़ किया जा सकता है। ऐसे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगे, तो उन एग्जाम्पल्स को जब भी आप देखते हो किसी medical प्रोसीजर में या कहीं भी, तो आपको ये पता होना चाहिए कि उसका पर्पस क्या है, वो कहीं ना कहीं ब्लड को ही डिनोट करता है, ठीक है। अभी हम पूरा टर्मिनोलॉजी तो ऐसे और भी मिलेंगे, बट अभी हम डिस्कस कर रहे हैं प्रीफिक्स के बारे में। तो प्रीफिक्स का आपको ऐसे ही आइडेंटिफाई करना होगा कि जहाँ पे भी एच ई एम से स्टार्टेड मिले कुछ, तो वो डिनोट करेगा ब्लड को, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास हेपैट और हेपैटिको, ठीक है। ये क्या होता है, हेपेटो या हेपेटिको। ये जब यूज होता है जब भी आपको डिनोट करना हो लिवर को, है ना, लिवर से रिलेटेड जहां भी डिस्कशन होगा तो वहां पे हम यूज करेंगे हेपेटो या हेपेटिको। जैसे हेपाटाइटिस, हेपाटाइटिस क्या होता है, इन्फ्लेमेशन ऑफ द लिवर। कोई भी medical रीजंस की वजह से अगर लिवर में इन्फ्लेमेशन होता है तो उसको हम किससे डिनोट करते हैं, हेपाटाइटिस से, हेपाटाइटिस से।
ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल है हमारे पास हेपेटोबिलरी। हेपेटोबिलरी का मतलब क्या होता है? Relating to the liver and the bile duct. तो यहाँ भी डिस्कशन किसके अराउंड हो रहा है? लिवर के। तो जब भी कोई डिस्कशन लिवर के रिलेटेड होगा तो वहां पे हम क्या यूज करेंगे? हेपेटोबिलरी। अब हेपेटो तो रिप्रेजेंट कर रहा है, सॉरी, जहां भी डिस्कशन लिवर से रिलेटेड होगा वहां हम यूज करेंगे हेपेटो, हेपेटो प्रीफिक्स, और बिलरी यूज हो रहा है बाइल डक्ट के लिए। तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन बन के एक टर्मिनोलॉजी बन रही है जिसको हम बोलते हैं हेपेटोबिलरी, और प्रीफिक्स जो है वो है क्या? हेपेटो। लाइकवाइज अगर हम थर्ड एग्जांपल देखें जो है हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा। अब कार्सिनोमा आप लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं ना, कैंसर से रिलेटेड है। तो यहाँ पे क्या लिखा है? हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा, कार्सिनोमा। अब ये पूरी कंप्लीट टर्मिनोलॉजी आपको क्लियर होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि कार्सिनोमा, कार्सिनोमा हमें पता है, हेपेटो हमें पता है। अब आप इसका डेफिनेशन देखो, liver cancer that originates in the hepatocytes liver cell. तो जो भी लिवर सेल में कैंसर डेवलप होता है, ओरिजिनेट होता है, उसको हम किससे डिनोट करेंगे? हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा। हेपेटो क्या हो गया? लिवर, कार्सिनोमा कैंसर, और बाकी सेलुलर से डिस्कशन है तो सेल। तो ऐसे आपको क्लिक करेगा चीजें, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल है हमारे पास हेपेटोसाइट। हेपेटोसाइट, हेपेटोसाइट क्या होता है? A liver cell responsible for various metabolic function. जो बहुत सारे मेटाबॉलिक फंक्शंस को और लिए रिस्पॉन्सिबल होता है उसको हम डिनोट करते हैं किससे? हेपेटोसाइट, जो एक लिवर का सेल है, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं। तो इन सब एग्जांपल्स में एक जो कॉमन चीज हमें मिली वो क्या मिली? लिवर। अब हम देखते हैं थर्ड एग्जांपल। थर्ड एग्जांपल या थर्ड प्रीफिक्स क्या है? Hist और Histio. Hist और Histio, जिसको किस, जो क्या डिनोट करता है? टिश्यूज को। तो जहां भी डिस्कशन टिश्यूज के अराउंड होगा तो वहां पे हम यूज करेंगे Hist, Histo या Histio. फॉर एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल है हमारे पास हिस्टोजेनेसिस। हिस्टोजेनेसिस का मतलब क्या हो गया? फॉर्मेशन ऑफ टिश्यू या डेवलपमेंट ऑफ टिश्यू। तो जहां भी डेवलपमेंट हो या फॉर्मेशन हो किसका? टिश्यू का, तो वहां पे हम कौन सी टर्मिनोलॉजी यूज करेंगे? हिस्टोजेनेसिस। लाइकवाइज अगर हम सेकंड प्रीफिक्स देखें, सेकंड टर्मिनोलॉजी, ये यहाँ पे जो एग्जांपल्स लिखे हैं वो टर्मिनोलॉजी है और उनके साथ में प्रीफिक्स अटैच है। जैसे मैंने आपको बताया था कि प्रीफिक्स बिगिनिंग में होता है, तो ये हिस्टो, हिस्टो ये सारा प्रीफिक्स है। तो हिस्टोमॉर्फोलॉजी क्या होती है? The study of the form of form and structure of tissues. तो जहाँ भी स्ट्रक्चर और फॉर्म के डिस्कशन होगा किसका, टिश्यूज का, तो उसको हम किससे डिनोट करेंगे? उसको हम डिनोट करेंगे हिस्टोमॉर्फोलॉजी से, ठीक है।
जस्ट अ सेकेंड, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हिस्टोमॉर्फोलॉजी, जो एक स्टडी है किसकी, फॉर्म और स्ट्रक्चर की ऑफ टिश्यूज की, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल है हमारे पास हिस्टियोसाइट। हिस्टियोसाइट क्या होता है? A type of white blood cell that is part of the immune system and plays a role in defending the body against infection. तो ये क्या होता है, एक टाइप होता है किसका, वाइट ब्लड सेल का, जो पार्ट रहेगा हमारे इम्यून सिस्टम का और किस लिए रोल प्ले करता है, डिफेंड करने के लिए किसको, बॉडी पार्ट को अगेंस्ट द इन्फेक्शन। तो उस टिश्यू को हम क्या बोलेंगे, हिस्टियोसाइट। नेक्स्ट एग्जांपल है हमारे पास हिस्टियोसाइटोमा। वो क्या होता है, a benign tumour compose in histiocyte. जो ट्यूमर कंपोज होता है कहाँ पे, हिस्टोसाइट्स में, उसको क्या बोलेंगे, हिस्टोसाइटोमा, ठीक है। तो ये सारे एग्जांपल्स में एक ही चीज कॉमन आपको मिली है, वो है टिश्यूज। तो जहाँ भी टिश्यूज का रिलेटेड डिस्कशन होगा वहाँ पे हम यूज करेंगे हिस्टो या Histio. आज का जो क्वेश्चन है हमारा वो है what information is provided by the prefix gaster और ग्लॉस। तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में पुट कर सकते हो, और अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो प्रीवियस सेशन भी वॉक थ्रू कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही था, नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech Sharmit.